बाडमेर की रेली के बाद राजस्तान की सियासत के अंदर बुचाल आ गया, दोनों पार्टे में नेताओं के कान खड़े हो गये, और बाडमेर की रेली और बीकानेर की रेली की बदोलत थी, परदेश के अंदर जो 15,000 का करजमाफ इस्टेट आईवी को टोल फिरी किया गया में और खनीज के पत्टे जो पहले आउनलाइन किसान भी अपने खेत के अंदर अगर खनीज का पत्टा लेना चाता तो उसकी निला में होगी, आनलाइन दिला में होगी। उन सब में संसो तना कर वाया, किसान को उसका हकोर अधिकार मिला और ये जो स्वामिनातनायो की रिपोर्ट लागू करने के बार-बार बात कर रहे थे, वो दिल्ली में एक रभी और खरीब की फसल में से, एक फसल पे उन्होंने दुबनी बजार मुली से, दुबनी देर मुल कानून में उस्ता ठीक होने का अगर परियास शुरू है, और ये सारी SOG, ACB अगर शक्री होई, तो मुकार रेलियों का इसर था, कि राधिस्तान की सरकार डर गई, और शीकर की मुकार के बाद ऐसा लग रहा है, कि भारती जंता पार्टी की सरकार वेंटिलेटर पे चली कानून में आते हैं, उसका विरोध करने के लिए लोग ज़्यादा पहुंच जाते हैं, ये स्तथी बारती जंता पार्टी की सरकार की होगी, और हमारा मकसद भी कोई सत्ता प्राप्ति का मकसद नहीं था, हमारा मकसद था कि पहले परदेश के किसान जवान को उसका अकोर अ राजस्तान का अधिकाईों का अंदर बद्रिया, इसको लेकर हमने उंकार बड़ी थी और परिवर्तन का आगाज किया था, क्यारों रेलियां एक से पढ़ रहे कोई, और जो मेदान हमने लिये थे, उन मेदानों में ने तो पहले कभी रेलियां हुई और ने 50 साल तक किसी म मुद्धे हमारे टोल मुक्त राजस्तान, स्वामिन अत्रायोगरी को मुक्त बिदली और कर्ज मुक्त राजस्तान जो बहें से जार कर जाए, पूरा सरकार माप करें, मजबूत लोग काल बड़े, बेरोजगारी बड़ता, सरकारी चार लाग नोगले लगे, इनको लेके हम पर जो आज कोई क्रेक्टर मुझे बथा रहा था, कि हम आदेश जारी हुए, कि जितने भी जो नोगली कर रहे हैं, लोग जिनको लेके जर्ण मोधी वाँ पे जेपुर कंदर संबूरित करेंगे, तो सरकारी करमचारियों को सारे जो लोग हैं, उनको सब को एक लेटर करेंगे खाने-पेने के वेवस्ता बर्शों गया मुझे करेंगे आप जल्दी करेंगे, तो पूरी सरकार मोधी की रेली को सफल मनाने के लिए जेपुर हुए, मोधी को आवसेता है इसलिए पड़ गई, कि हुंकार के आगे सारी बात हैं फिकी रही, कि ओंडेस में हुंका जेपुर के अंदर हम बड़ी रेली करके पड़ाव डालेंगे, तो तक सरकार मांगे नहीं मानेंगी, हम राजदानी को केरेंगे, सरकार को मजबूर करेंगे, तो उसके बाद नए फ्रेंट की पार्टी की गोषना जेपुर की रेली करेंगे, बाकी हम भुत्यों को लेके अब ही हमारी जार्जी यहीं विदान सब्सक्राइगा चोटा उस भी इन मुद्वों को लेकर हम रड़ा के अंदर जमने यहां रेली के दोड़ान आया था उमने मांकृतिक सिमावर्ति शेत्र है और इसको सिमावर्ति शेत्र को अत्रिक और रिफाइनरी और जो आपका रिफ अब बादन यहां पर हो रहा है निकल रहा है तो उसका जो 3% बाढ़मेज जिले को डवलमेंट के नाम से मिलना चाहिए था अभी भी सरकार करोनो रुपे इस डवलमेंट के नाम पे खा देए तो मैं परियास करूंगा यह पूरा प्रैसा बाढ़मेज जिले के विखास करन करी लेकिन वहां नेता होने जाके खाली फोटो किचवाए उस परिवार के हाड अलग से मदब किसी नेता नहीं करी तो मैं जाओंगा मेरी जित्ति इसा बजिन कर सकता हूं सरकार के अधिगहरे शुर बात करूंगा वर भी करके हम चाहेंगे कि उस परिवार को और भी न्या ला रही है, फांसी की बातें भी होती है, लेकिन बाद में आई कोड और स्प्रिम बोर के अंदर जाके खांसी कोड़र पर रोग लग जाती है तो रुन्या ही नहीं मिलता है अधिकार के जो नहीं के अधिकार के छिव इस तरह के करने की होती है तरसमागा करना चैये तरह के करना चींदर जो आपका CRPC, IPC के अंदर सुनसुदन सब्सक्राइब करना चीए, बलाजकारी, बुश्कर्मी, ऐसे लोगों को डंडे, कानून के डर से ही डराया जा सकता है, उनको लगता है कानून मजा के, हम छोड़ जाएंगे, तो ऐसे लोग फिर ऐसी कतना है, उनकी मांसिक का इस तरह क कि रिष्वास को लोगों का पूर जाएगा, लोग राणियों के अंदर जाते हैं, अगर इस तरह अपने ही लोग, चोटे बच्चों के साथ रुसक्राइब की गटना है, यह कही लोग आएंगे, तो पिर इसका मेसेज पूरे देश के अंदर दिली की गटना के बाद, अगर यह के देख वयम, किसको जानचे नहीं मार सकते हैं, लेकिन ऐसे अपराद करने वाले लोगों को सरयाम फांसी होनी की और एक ताइम लिमिटत्या होना की इतने दिनों के अंदर इस मामले का डिस्पर होगा, आप फांसी की बाद तो करते हो लेग, फांसी के तरह लोगों के अंदर बंबे, जेपूर जहां पंडी स्पर होगे, लंबे ट्राइम ट्राइल चली, कोई बेल पर आ गया, कोई बाहरा आ गया, जो लोग तक्रीव में चाहिए, उनकों के सभी मज़ों की बदलना है, और ब्यवस्ता बदलना है, और ब्यवस्ता बदलेंगे लि दोनों की जांच दराएंगे, और वेसे तो महिला और पूर्फों में जेला अलागे लग होती है, लेकिन अगर हम सकता के करीब आए सकता हम बटे, इस पेसल जेल बणा के, दोनों को एक जेल जानदर जेपूर देंदर होगे.